एक्सोपचासवी गांधी जन्ती के अफसर पर बागमारा का एक बड़ा हिस्सा जिसे सलक मजबूती करन के रूप में एक बड़ी सोगात मिली है। कपुडिया मोर से चाताबाद और सीजुवा तक सड़क मजबूती करन का सिल्यन्याज बागमारा बिधायक द्वारा किया गया है जिसकी लागत लगबग 27 करोड है इस दोरान कपुडिया मोर पर महत्मा गांधी और लाल बहादुर सास्त्री के जन्ती पर सिल्यन्याज सा बाजपा द्वारा किया गया जिसमें बतोर मुकतिती बाजपा के बागमारा बिधायक दुल्लु मातो उपस्थित हुए वही कारक्रम में हजारों की संक्या में बाजपा कारकत्ता एवम माईलाय महजूद रही इस दोरान बिधायक का सक्ति परदर्शन की भी एक जलक साफ देखने को मिली कपूरिया मोर से कतरा चाताबाद पूल एवं सिजुवा तक सड़क निर्मानकार का सिलन्यास मुख कतिती बागबारा विदाट डुल्लू मातों के द्वारा किया गया इस मौके पर उपस्तित लोगों को डुल्लू मातों ने संबोधित किया अपने संबोधन में विदायक डुल्लू मातों ने पूरु मंत्री जलेश्वर मातो और ओपी लाल पर जम कर बरसे वोने कहा कि ये जो दो पूरु मंत्री है धनबाद में बैठे स्रिप मापिया के इसा ये टेकनिकल पर ब्रोब्लम के चलते हमारा बिधायक बनने के बाद तेकनिकल पिरोब्लम बहुत ज़्यादा बहुत समय से लगे हुए थे कि ताटा कंपनी बोल रहा था मेरा repetition मेरा रोड है याँ कि मिलाकर बिधायक कभी इस बात को सोचा हिने और बनाने का पर्यास भी न उसी लेकर पी डवलूडी में इस रोड को कनभट करवाने का काम के और मानिये मुखमंत्री जी का सहयोग और जोगदान से मुखमंत्री जी का नित्रित में इन बातों को मैंने रखार मानिये मुखमंत्री जी इन बातों को गंभिटता से लिया और इस छेत्र के जन भावना को समझते हुए इस रोड का निर्मान करवाने का उन्होंने पहल किया और आज से लेनास हम लोगों ने देखी रहे हैं विरोधियों के पास कोई मुद्दा नहीं है कोई समयसिया नहीं हम लोगों ने तो बागमारा विदान सवाथ छेत्र में लगभग 50 मंदिर का निर्मान करव या एक भी ऐसा समयसिया नहीं है जो कि हमें लगता कि समयसिया है और कोई समयसिया अगर बिरोधी के पास तो दे एक महिना कंदर उस समयसिया को निदान करने को प्रयास करेंगे जो इन्सान से हो सकता था वह पार्टी भारती जनता पार्टी और मानिये मुक्मंतरी live तास किये जनता अब हर कुछ समझ रहा है जनता अच्छा काम करने वाला व्यक्ति को भोड देंगे जनता का सेवा करने वाले व्यक्ति को भोड देंगे जनता के हर सुख दुक में रात दीन कभी भी खड़े हने वाले व्यक्ति को ही वो अपने असिरबादार भोड देंगे और वह बोड मत से विधायक बन कर इस छेत्र के लोगों का सेवा करने का काम करेंगे